सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित क्वेश्चन आंसर को जानेंगे। सिंधु घाटी सभ्यता का क्वेश्चन आंसर सबसे पहले जानेंगे। दोस्तों, पहला क्वेश्चन है कि इतिहास का पिता किसे समझा जाता है? तो हेरोडोटस को समझा जाता है। इसका आंसर हो गया हेरोडोटस। दूसरा क्वेश्चन है कि जिस काल में मानव की घटनाओं का कोई लिखित वर्णन नहीं होता उस काल को क्या कहा जाता है? प्रागैतिहासिक काल बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, मानव जीवन की घटनाओं का लिखित वर्णन क्या कहलाता है? इतिहास। आग का आविष्कार किस युग में हुआ? पूरा पाषाण युग में। पूरा पाषाण युग में मानव की जीविका का मुख्य आधार क्या था? शिकार करना। दोस्तों, अगला क्वेश्चन, पहिए का आविष्कार किस युग में हुआ? नवपाषाण युग में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम कौन सी है? सिंधु घाटी सभ्यता। अगला क्वेश्चन, सिंधु की सभ्यता का काल क्या माना जाता है? तो 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक। सिंधु की घाटी सभ्यता में सर्वप्रथम घोड़े के अवशेष कहाँ मिले? सूरकोटदा में। सिंधु की सभ्यता सिंधु की सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? कांस्य युग की। सिंधु की घाटी सभ्यता में घर किससे बने होते थे? ईंटों से। हड़प्पा के लोग कौन सी फसल में सबसे आगे थे? कपास में। हड़प्पा की सभ्यता की खोज सर्वप्रथम किसने की? राय बहादुर दयाराम साहनी। सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन सा था? लोथल, गुजरात। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि सिंधु की घाटी सभ्यता का स्थल कालीबंगा किस प्रदेश में है? राजस्थान में। हड़प्पा की सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? 1921 ईस्वी में, जो पहले बताया गया राय बहादुर दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था। हड़प्पा के लोगों के सामाजिक पद्धति कैसी थी? उचित समतावादी। नक्सलिदान सिंधु सभ्यता के किस स्थल को कहा गया है? मोहनजोदड़ो को। हड़प्पा की सभ्यता में हल से खेत जोतने का साक्ष्य कहाँ मिला? कालीबंगा में। सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से प्राप्त हुआ? कालीबंगा से। सिंधु की सभ्यता में एक बड़ा स्नानघर कहाँ मिला? मोहनजोदड़ो में। सभ्यता की मुद्रा पर किस देवता का चित्र अंकित था? अधवशीष का। मोहनजोदड़ो को एक अन्य किस नाम से जाना जाता है? मृतकों का टीला। सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर किस पशु का परिकलन सर्वाधिक हुआ? बैल पर। सिंधु सभ्यता का ईंटों की अलंकरण किस स्थान से प्राप्त हुआ? कालीबंगा से। सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? लोथल। भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन सा था? हड़प्पा। भारत में चांदी की उपलब्धता के साक्ष्य कहाँ मिले? हड़प्पा की संस्कृति में। मांडा किस नदी पर स्थित था? चिनाब पर। हड़प्पा की सभ्यता का प्रमुख रोपर किस नदी पर स्थित था? सतलज नदी पर। हड़प्पा में एक अच्छा जल प्रबंधन का पता किस स्थान से चलता है? धोलावीरा से। सिंधु सभ्यता के लोग मिट्टी के बर्तनों पर किस रंग का प्रयोग करते थे? लाल रंग का। सिंधु घाटी की सभ्यता किस युग में थी? आद्य ऐतिहासिक युग में। सिंधु घाटी सभ्यता की खोज जिन दो भारतीय लोगों से नाम जुड़े हैं वे हैं दयाराम सहनी और आर डी बनर्जी। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख फसल कौन सी थी? जौ एवं गेहूं। हड़प्पा की समकालीन सभ्यता रंगपुर कहाँ है? सौराष्ट्र में। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई किसने कराई? Sir John Marshall. सिंधु सभ्यता के लोग सबसे अधिक किस देवता में विश्वास रखते थे? मातृशक्ति में। हड़प्पा की सभ्यता में मोहरें किससे बनी थी? सेलखड़ी से। किस स्थान से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई? मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो को इस समय कहाँ स्थित है? सिंध पाकिस्तान में। हड़प्पा वासियों ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था? तांबे का। स्वतंत्रता के बाद भारत में हड़प्पा के युग के स्थानों की खोज सबसे अधिक किस राज्य में हुई? गुजरात में। हड़प्पा के निवासी किस धातु से परिचित नहीं थे? लोहा से। हड़प्पा की सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? ताम्र युग की। हड़प्पा का प्रमुख नगर कालीबंगन किस राज्य में है? राजस्थान में। हड़प्पा के निवासी किस खेल में रुचि रखते थे? शतरंज में। हड़प्पा के किस नगर को सिंध का बाग कहा जाता था? मोहनजोदड़ो को। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला। हड़प्पा के निवासी घरों एवं नगरों के विन्यास के लिए किस धातु को अपनाते थे? ग्रिड पद्धति को। तो दोस्तों बहुत ही बहुत ही सिंधु सभ्यता से, हड़प्पा सभ्यता से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। इस तरह से आप लोग हमारे नए वीडियो में देखिएगा गुप्त काल प्राचीन भारत का इतिहास। तो दोस्तों बने रहे हमारे इस वीडियो को में।